हेलो एविरीवान वेलकम टॉ माई चैनल देख़िए फ्रेंड्स आज मैं आपको यह राउंड शेप बनाना सिखाऊंगी फ्रेंड्स आप इसे डोर मेट बना के भी यूज कर सकते हैं पूजा का आसन भी बना सकते हैं यह मैंने पूजा का आसन स्टार्थ किया हुआ तो यह अगर आपको अलग-अलग कलर लगाने है तो आप ऐसे अलग-अलग कलर भी लगा सकते हो और इसको आप दो कलर से बनाना चाहते हो तो दो कलर से भी बना सकते हो एक कलर से भी बना सकते हो यह देखे उपर मैंने यह कलर लगाया है अगर आपके पास थोड़ी वूल है या आप साड़ी अचुन्नी से बना रहे हो, तो friends, ये आप ये अलग-अलग flower भी बना सकते हो, जैसे अलग-अलग कली बनाई हैं, ये flower भी आप अलग-अलग बना सकते हो, निक तो जो आपके पास ज्यादा wool है, और ज्यादा आपके पास या चुन्नी की पटियां ज्यादा हैं, तो आप उपर एक-एक color का बना लीजिए, कली अलग-अलग color की बना लीजिए, और ये कली भी आप एक color से भी बना सकते हो, दो color से भी, मैंने ये multi color से बनाई है, और friends मैंने ये 40 फंदे से बनाया है, 40 फंदे से ये काफी बड़ा बन के complete होगा, देखी इतना बड़ा बना हुआ है, कि ये पूरा का पूरा camera में भी नहीं आया है, और बनाने में बहुत ही आसान है, beginners भी इसको आसानी से बना लेंगे, तो friends अगर ये design आपको पसंद आया है, तो please इसे like कर लीजिए, चैनल पे नए हो तो subscribe जरूर कर लीजिए, bell icon का प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी नई वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले, तो चलते हैं इसे बनाना start करते हैं, ये देखिए, इसको बनाने के लिए friends मैंने 9 नमबर की needles का इसमें यूज किया है, और ये देखिए, wool है मेरे पास, ये double किये है, मैंने पतली थी, ये जैसे friends हमारे पास थोड़ी-थोड़ी wool बच जाती हैं, तो उनी से हम ये design बना सकते हैं, और साड़ी और चुन्नी से भी आप ये design बना सकते हो, ये देखिए, सबसे पहले हम इसमें एक note लगा लेंगे, जैसे फंदे आपको डालने आते हैं, आप वैसे भी डाल सकते हूं, मैं beginners के लिए बता रही हूं, ये देखिए, एक note लगा लिए, ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे, दो, धान से देखिए, तीन, चाल, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, इसी परकार से मैं इसमें तीस फंदे और डाल लूँगी, चालिस फंदे हम इसमें डाल लेंगे, ये देखिए, इसमें फ्रेंड्स मैंने चालिस फंदे डाल लिए हैं, जो भी आप कली बनाओ जिस कलर से, उस कलर से आपने इसमें फंदे डाल लेंगे, तो देखिए, अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे, तो देखे फ्रेंड्स फर्स्ट रो से ही हम इसमें स्टार्टिंग करेंगे तो दो फंदे मैंने इसमें इस साइड बिना बने उतार लिये हैं यह देखिए यह पूरी रो मैं ऐसे ही उल्टा-उल्टा बनाऊंगे इसको मैं एंड तक बना लिती हूँ देखिए दो फंदे मैंने इस साइड छोड़ दिये थे और दो फंदे मैं इस साइड छोड़ दूँगे तोन्नों साइड हम इसमें फंदे छोड़ेंगे पलट लेंगे फस्ट वाले को ऐसे ही उतार लूँगी और देखिए इस साइड से भी हम इसे यह हमारे सीधी साइड बनेगी ऐसे ही उल्टा उल्टा बना के इस रोकों में कम्पलीट करूँगी तो मैं इसको बना लेती हूँ यह देखिए यह इस साइड से भी मैंने रो उतार ली है यहां तक हम बनाएंगे दो फंदे हमने छोड़ दिये थे यह हम नहीं बनाएंगे पलट लेंगे इस साइड से देखिए यह दो फंदे हम फिर से उतार लेंगे दो दो फंदे दोनों साइड से ऐसे ही हम छोड़ इस रोको में उस साइड तक लेके जाऊंगी यह देखिए दो फंदे हमने पहले छोड़े थे दो हम इस बार छोड़ देंगे और यहीं से मुड़ जाएंगे तो फ्रेंड्स दोनों साइड हम दो दो फंदे छोड़ते हुए इस साइड भी दो और इस साइड भी बीच सेंटर में आ जाएंगे तो मैं दोनों साइड से फंदे छोड़ती हुई मैं उपर आ जाऊंगी जब मेरे चार फंदे बच जाएंगे तब तक मैं चार या छे तब एसे में चोटूंगे , फिर मैं आपको उपर का बताऊंगी , दोनो hob ie से बराबर फंदे चोडने है तो मैं बीच तक बना लेती हूं , उसके बाद फिर मैं आपको ऊपर का बताऊंगी कि ऑपर हम कैसे बनाएंगे , यह देखिए , दोनो साइड से friends मैंने दो दो फंदे छोड़ दिये हैं ये देखिए अलग से दिखाई देंगे आपको ये उपर देखिए 4 फंदे बचे हुए हैं आप देखिए हुआ है कि इसको उतार लेंगे इसको बना लें ये दो फंदे हमने इस बार छोड़े इस आइड आप देखिए कि बिल्कुल हमारे फंदें बराबर बराबर फंदें हमारे छूट गई हैं 10 20 फंदेइस स्डै बीससस जया है अब देखिए राइट से लेफट की तरफ और यह सारे ही फंदे हम ऐसे बना लेंगे, क्योंकि यह सीधी साइड है, कलर हम चेंज करेंगे तो हम इस साइड से करेंगे बैक साइड से, कली हमारी बनके complete हो गई है आप जितने भी फंदे डालो friends 60 फंदे का बनाओ या 50 फंदे का 30 फंदे का आप 3-3 फंदे का भी पेर बना सकते हो और 2-2 का भी मैंने 2-2 का बनाया है जैसे फंदे डालो उसी हिसाब से आप पेर बना लीजिए तो 3-3 फंदे भी आप इसमें छोड़ सकते हो यह देखिए end तक किनारे वाले को हम सीधा बना लेगे यह देखिए friends हाफ हमने बना ली ऐसी कटोरी जैसी शेप बनी है लेकिन जैसे हम यहाप उपर डिजाइन बनाएंगे तो यह अपने आप ही शेप में आ जाएगी यहाँ से मैं इसमें अब यह जो उपर का यह वाला फ्लावर अब हम इसमें बनाएंगे तो यहाँ से मैं इसमें एक कलर और लगा दूँगे आप यहाँ पे इसकी नोट लगा लेजिए मैं इसको दबा के पका करूँगी और इसको आप ऐसे टाइट कर दीजिए यह देखिए इसको हम अंदर ऐसे दबा लेंगे और इसको आप ऐसे टाइट कर दीजिए यह देखिए और इसको भी फ्रेंड से आप यहाँ से काट दीजिए अगर आप दूसरी कली दूसरे कलर से बनाओगे तो और उपर फिर आप इसको इसके अंदर ऐसे दबा दीजिए ताकि यह बहुत ही हम इसको सफाई के साथ है बना के कंप्लीट करें यह देखिए एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, ध्यान से देखिए नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सतरे, ठारे, उननीस, देस एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, एक फंद एक्स्टरा बना दिया यह देखिए, बीस फंदे, फ्रेंड्स, मैंने इस पे ले लिए हैं, बीस फंदे हमने छोड़ दिये हैं यह अभी हम आगे के नहीं बनाएंगे, यहीं से पलट लेंगे, दहांसे देखिए, और यह पूरे हम, रो ऐसे उतार लेंगे यह देखिए किनारे बाले को सिधा बना देंगे, हाफ फंदे हमने इस कलर से बना लिए हैं, अब देखिए अब हम फ्रेंड्स से दो दो फंदे छोड़ते हुए उपर की तरफ आएंगे यह देखिए, दो फंदे छोड़ देंगे और यही से वापस मुड़ जाएंगे दो दो फंदे छोड़ते हुए हम बिलकुल उपर तक इसको बना लेंगे बहुत ईजी डिजाईन है, बिगनर्स भी इसको आसानी से बना सकते हैं फ्रेंड्स से जिसको थोड़ा बहुत विल्टा सीदा बनाना आता होगा, वो इस डिजाईन को बहुत आसानी के साथ है बना लेगा, यह देखिए किनारे वाले को आप हमेशा सीधा मनाईए इससे हमारी बहुत यच्छी फिनिशिंग आएगी तो फ्रेंड्स मैं ये दो-दो फंदे छोड़ते हुए मैं उपर तक आ जाऊंगे ये देखिए दो-दो करके अलग से दिखाई देंगे ये मैंने सारे फंदे छोड़ दिये चार इस को सीधा बनाने से ऐसी हमारे किनारे के फिनिशिंग आएगी आप देखिए इतनी हमारा ये फ्लावर बन गया है एक बार हम ये सारे फंदे ध्यान से देखिए फ्रेंड्स कई बार आप वीडियो कम्प्लीट पूरा नहीं देखते तो बाद में कोमेंट्स आते हैं कि मै पारे में जोल पड़ गया अब हम क्या करें तो वीडियो प्लीज आप पूरा देखिए जिसका भी आप डिजाइन बनाओ कोई भी अपनी पसंद का तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखा करो फिर कोई भी प्रोब्लम नहीं आएगी क्योंकि सब भी बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं वीडियो पूरा नहीं देखते इसलिए कोई बीच में कोई टिप सापकी रह जाती है यह देखिए अब हम एक फंदा छोड़ देंगे अगर फ्रेंड्स हम इसको बना लेंगे तो यहाँ पे बहुत बड़ा हॉल बन जाएगा गैप ज्यादा बन जाएगा एक फंदा हमने छोड़ दिया और हम यहीं से वापस मुड़ गई क्योंकि हम इसको एक बार फिर से हम दो दो फंदे इसमें छोड़ के एक बार फिर से इस फ्लावर को बनाएंगे ताकि हमारे किनारे बिल्कुल खुले खुले बने जोल की अब इन आपको दिखाऊंगे फिर में इसको पूरा करके दिखाऊंगे यह देखिए एक बार हमने सारे फंदे छोड़ दिये फिर वापस बना लिए फिर से फस्तवाले को उतार लेंगे और यह सारे ही फंदे हम बना लेंगे द्यान से देखिए इसलिए मैंने बोला था कि वीडियो को एंड तक दिखा करो अगर यह आपने स्टार्टिंग देख लिए और यह देख लिया कि दो दो फंदे छोड़ने है तो आप वीडियो को वहीं पर रोक देते हो और आप इसको एक ही बार बनाओगे तो इसमें पक्का जोल आएगा यह देखिए अब हम एक फंदा और छोड़ देंगे एक हमारा पहले ही हमारा जोड़ा हो गया यह देखिए अब हम दो दो फंदे छोड़ते हुए फिर उपर तक आएंगे तो मैं इसे दुबारा फिर से कंप्लीट कर लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखाँ यह यह इसी कलर की है जब यह उपर का फिलावर हमारा कंप्लीट हो जाता है तो हम यह सारे ही फंदे नीचे तक बना लेंगे दो बार हमने यह दो दो करके फंदे छोड़े हैं फ्रेंड से और अगर आप एक एक फंदा छोड़के बनाओगे तो यह आपका एक ही बार में आपको बनाना पड़ेगा और दो दो बार फंदे छोड़ोगे तो दो बार आपको यह repeat करना पड़ेगा अब देखिए यह सारे फंदे हमने बना लिए यह देखिए अब हमारा यहाँ पर जोल नहीं आया है यहाँ पर हमारा जोल फ्रेंट्स तो देखिए यह easily फंदा हमारा उठ जाएगा ऐसे आप फंदा उठाके और इसके साथ दो का एक कर दीजिए ताकि हमारा यह यहां का गैप भी खतम हो जाए यह देखिए और यह सारे फंदे भी हम इसी कलर से बना लेंगे एंड तक जितने भी आपने अपने प्रोजेक्ट में फंदे डालें आप इसको जितना मर्जी बड़ा बना लीजिए सेम तरीका है बनाने का जोड़े के हिसाब से आप इसमें फंदे डालेगा कलर आप इसमें अपनी 24 से जितने मर्जी लगा सकते हो यह देखिए यह हमारी इसकी शेप आई है तो इस वाले फंदे को फ्रेंड साब कमी बनाना क्योंकि नहीं तो यहां पर बहुत बड़ा होल बन जाएगा और यह पूरी रो में उल्टा उल्टा बनाके कम्प्लीट करोंगे यह देखिए सीवी साइड से मैंने इस तरों को कम्प्लीट कर लिया है यह देखिए अब देखिए फ्रेंड्स अगर आपको इसी कलर से कली बनानी है दो कलर लगाने है उपर फ्लावर में यह और नीचे यह तो आप यहां पे इसी कलर का यूज करिए आप इसको अंदर के उपर भी ले के आ सकते हों और यहां पे काट भी सकते क्योंकि यह हमने अंदर करके पका कर दिया है और अगर आप यहां पे कलर कोई और लगाओ तो वो यहीं से लगेगा बैक साइड से आप यहां पे इसकी नोट लगा लीजिए और ऐसे इसको पका कर दीजिए और इस वा स्टार्टिंग करेंगे बिगनर्स को कोई भी प्रोब्लम ना आए इसलिए मैं दूसरी के लिगी स्टार्टिंग आपको करके देऊंगी ऐसे ही आप इसमें यह फ्लावर कंप्लीट होने के बाद और ऐसे आप इसमें कलर लगा लीजिए यह दिखिए पूरी रोहम ऐसे ही बना के कंप्लीट करेंगे साड़ी और चुन्नी से भी आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हो साड़ी और चुन्नी की भी मैं फ्रेंट से वीडियो बनाऊंगी क्योंकि काफी सारे कॉमेंट्स आते हैं कि मैं हमें साड़ी और चुन्नी से बनाना है तो उसकी भी मैं वीडियो बनाऊंगी अगर आपको साड़ी और चुन्नी से बनाना है तो उसकी भी आप देख लीजिए यह देखिए पूरी रो हम रेड से बना लेंगे दूसरी कली की हम स्टार्टिंग करेंगे इस रो में हमने अपना कलर चेंज कर लिया है यह देखिए पूरी रो मैंने उतार लिया है अब देखिए फ्रेंड्स जैसे हमने नीचे वाली यह वाली कली बनाई थी ऐसे ही हमने उपर से बनानी है दो फंदे हमने इस साइड से बिना बने उतार लिये क्योंकि स्टार्टिंग से ही हम यह शेप देंगे तभी हमारी कली की अच्छी शेप आएगी और दो फंदे हम इस साइड छोड़ देंगे दो दो फंदे छोड़ते हुए बीच सेंटर में आ जाएंगे जैसे यह कली बनाई थी फिर फ्रेंड्स हम बीच में आने के बाद सीध की लुक आएगी तो फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा डिजाइन हो बहुत इजी है और बनके 40 फंदे में भी बनके काफी बड़ा कंप्लीट होगा और साड़ी और चुन्नी से बनाओगे तो इसका साइज और भी बड़ा हो जाएगा तो फ्रेंड्स आपको डिजाइन कैसा ल थैंक यू